वन जियों सनरक्षन सप्ता के आउसर पर कोर्बा वनमंडल के सांस संयुक तुरूप से आयोजित किया गया जागरुकता कारिकरम वन जियों के प्रती बच्चों में दिखा उच्छुकता कोर्बा जिले में वन जियों सनरक्षन सपता 2 अक्टूबर से 8 अक्टूबर तक मनाया जा रहा है इसी कड़ी में रायपूर से आये नोवार नेचर वेलफेर सोसाइटी जो की राज में वन जियों के सनरक्षन एवं सनवर्धन का कारे कर रही है और कोर्बा के सनेक रेस्क्यू टीम जो जिला में सापों को सुरक्षित करने का काम कर रही है जिला मुख्यालाय से 25 किलो मीटर दो शास की उचितर महाविद्यालाय मदनपूर में जागरुकता कारे करम आयोजित किया इस शेत्र में कारे करने का मकसद था कि आसपास में कींकोब्रा बड़ी संख्या में देखा गया है जिसके लिए आसपास के बच्चों को जागरुक कारी भी दी गए क्योंकि आसपास का शेत्र हाथी प्रभावित है करीब एक घंटे के इस कारेक्रम में बच्चे बड़ी उचसुकता से देखते सुनते रहे फिर आखरी में बच्चों से वने जियों से संबंधित सवाल पूछा गया जिस पर बच्चों ने बढ़ चड़क के जवाब दिया जवाब देने पर बच्चों को चॉकलेट की रूप में इनाम दिया गया इस औसर पर शास्की उच्चतर माधिमिक विद्यालय मदनपूर के प्रिंसिपल बियार राठिया व्याख्याता पसरखेत रेंज ऑफिसर एस मरावी सहीत स्कूली बच्चे और ग् इनकारी मिली इससे बच्चों को क्या पाइदा होगा कि वह अगर कुछ इन्सिडेंट होता है तो सूरत में कैसे काम करना है कैसे उससे बचना है इसके बारे में प्राप्त हो है अभी हम लोग यह है करौण में दो अक्टूबर से लेकर 8 अक्तूबर तक वन्नेपलानीश से करता मनाए जा रहा है इससे संबंधित वंदपाना से अपने जंता को वन्दपानाश समद्धित ज्यागुता अभ्यान चला जा रहा है इसमें इस कारीकरम के दात हम लोग आज है है हैं दौरा अज बच्चों को बहुत ही अच्छे ढंक से उनको जांकरे दी गई इसमें सांप के बारे में जांकरे दी गई कुन-कूर उसे किस तरह से बचाय जाए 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 उसकी सब्सक्राइब लिए इनको जान करें दीदी पूरभा वन्मंडल के साथ हम यहां पे मधनपूर जो पसरखित के पास है वहां पे हमने वन्यजीव संदक्शन सब्ता बनाने का कारी किया और इसमें से अभागी रहे इस शाला के धेरो बच्चे जो आए और इस सप्ता के उपलक्ष पर वनिप्राणियों के बारे में खासकर सांपों के बारे में और उनके छेतर में मिलने वाले किंग कोब्रा के बारे में जानकारी अरजित की इसके उपरांत इस कारेशाला के उपर बेस करके हमने कुछ प्रशनोत्री किय और जवाब देने वाले को हमने फल स्वरूप इनाम भी दिया तो खुल मिला के ये कारेशाला एक अच्छा रहा और इन नन्हे बच्चों को ये जो देश के भविश हैं इनको वन्य जीव संडक्षन के दिशा में आगे बढ़ने के लिए मददगार साबित होगा ऐसा हम आश मेडिया फोर सपोर्ट के लिए राम कुमार की साथ संतोश अगरवाल की रिपोर्ट